मैं अपने आप को मिडिल क्लास कहता हूँ, या मे बी अब शायद मैं अपर मिडिल क्लास हो गया हूँ, मगर मैं ये इसलिए कहता हूँ, तुम लोग कहते हो कि यार ये जैकेट पहनी है, मोबाइल कैमरा क्या कर रहा है भाई, कैसे कह रहा है, क्योंकि आज से तीन साल पहले तक अपने घर का बिजली का बिल किस्तों पे चलता था भाई, इकट्ठे नहीं दिया जाता था, किस्तें करानी पड़ती थी बिल की भाई। तो ये वीडियो उन सारे लड़के और लड़कियों के लिए जो अपने ना सिर्फ एग्जाम्स, पढ़ाई को सेल्फ फाइनेंस करें बल्कि साथ साथ पीछे घर भी चला रहे हैं। क्योंकि हम जैसे जो लोग होते हैं, हमें ये प्रिविलेज नहीं होता कि हमने सिर्फ अपने आप को चलाना है, हमने अपने आप के साथ साथ पीछे घर वालों को भी चलाना है। और हम बहुत से लोग मारे जाते हैं उन लोगों से जो कहते हैं देखो हमने अपने आप को खुद सेट किया, हम बाहर आए, हमने अपनी ज़िंदगी स्टार्ट की, मगर उनको ज़िंदगी स्टार्ट कराने के लिए पीछे से एक करोड़ घर वालों ने दिया होता है। उनको आगे पुश करके घर वालों ने टेंशन नहीं, टेंशन तो खैर घर वाले नहीं देते, मगर घर वालों ने कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दी होती कि भाई तुमने भी चलाना है पीछे से। वो सिर्फ अपना देख रहे होते हैं, अपनी ज़िंदगी चला रहे होते हैं। तो इस मौके पे मैं अपने आप को उन लोगों से कभी कंपेयर नहीं करता। और अगर आप भी उनमें से हैं जिसने ना सिर्फ अपने आप को सेल्फ फाइनेंस करना है, अपने एग्जाम्स को सेल्फ फाइनेंस करना है, मैंने अपने एग्जाम्स खुद दिए थे, जो प्लैब वन था, प्लैब टू था, सारे खुद दिए थे, अल्लाह का शुक्र है, घर वालों की दुआएं थी, सपोर्ट था बहन भाइयों का, मगर इवेंचुअली फाइनेंस खुद ही किया। और ना सिर्फ अपने एग्जाम्स को फाइनेंस किया, साथ साथ पीछे घर वालों को भी खर्चा दिया, घर वालों को भी चला, और अभी तक चला रहे हैं अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि that's our responsibility man. हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा यार। जिंदगी अपने लिए थोड़ी जीनी होती है, बस अपने लिए आओ, अपने लिए जियो। तो I am gonna tell you पांच पॉइंट्स जो आप, मैंने जो किए, एंड I believe अगर आप लोग भी सोचें और करें और अपना तज्जिया दें उस पर, तो क्या हो सकता है कि आप कैसे बाकियों की निस्बत फाइनेंशियली ग्रो कर सकते हो बेहतर जल्दी, जो कि सेम फील्ड में ही है, क्योंकि हम सारे डॉक्टर्स थे, सारे एक जैसे थे, पे ऐसे एक जैसी है, तो फिर क्यों कुछ लोग ना सिर्फ अपने एग्जाम्स को फाइनेंस कर पा रहे हैं, साथ साथ घर वालों को भी खर्चा दे रहे हैं, अपने ऊपर भी लगा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो उसमें पहली रीज़न ये है कि जब मैंने जो स्टेप लिया था, मैंने कुछ बोल्ड स्टेप्स लिए थे, रिस्की स्टेप। उसमें पहला स्टेप ये था कि I went to Maldives. मैंने कहा मैं मालदीव्स में as a medical officer job करना चाहता हूँ। और जब मैंने ये बोला तो बहुत से लोगों ने, जो कि डॉक्टर्स कम्युनिटी के मेरे सीनियर्स थे, उन्होंने कहा तुम वहां जाके क्या करोगे, तो सिर्फ मेडिकल ऑफिसर है, तुमने क्या करना है, तुम यहाँ एफ सी पी एस शुरू कर दो, M D M, M D शुरू कर दो जो एम डी एम एस है, या फिर तुम बस इधर काम करते रहो, डबल ड्यूटी कर लो और तुम बाहर जाके डायरेक्ट प्लैब वन प्लैब टू करके वहां यूके में काम करना। मगर they were not at my place. I knew कि मुझे मालदीव इसलिए थोड़ी जाना कि मुझे क्लिनिकली कोई बहुत आगे निकलना है, मुझे स्पेशलाइजेशन करनी है, मुझे मालदीव इसलिए जाना है कि मुझे तो पैसे चाहिए, पैसे मिलेंगे तो मैं आगे प्लैब टू दे पाऊंगा ना। अभी तो प्लैब वन मुश्किल से दिया है, इंडस हॉस्पिटल में काम करता था, कितनी पचहत्तर अस्सी हज़ार रुपया तनख्वाह थी। मैंने कहा भाई प्लैब वन यहाँ से निकाला है, अब प्लैब टू कहाँ से निकालूंगा, कितने महीने साल काम करता रहूंगा, फिर जाके आठ लाख आठ लाख सेव कैसे होगा भाई, पचहत्तर अस्सी हज़ार में से तो आधे से ज़्यादा तो घर भी देना होता है, तो सेव कब करूंगा। तो ये तो बस मुझे पता है ना, उन्हें थोड़ी पता है। तो इसमें एक बात यह है कि आपको रिस्क लेना पड़ता है। रिस्क वो बोला कि जो path, take the path that's not been taken by so many people. और एट द सेम टाइम आप जिनसे एडवाइस ले रहे हो, आप देखो एडवाइस उनसे तो नहीं ले रहे हो जो बहुत वेल प्रोटेक्टेड है। अक्सर ये होता है कि आपके दोस्त या आपके इर्द गिर्द सीनियर वगैरह वो पहले से पीछे से ना वेल प्रोटेक्टेड होते हैं इन टर्म्स ऑफ वेल्थ, और वो जब आप उनसे कोई मशवरा ले रहे होते हो तो कहते हैं नहीं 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 जरूरत नहीं है यार, तुम इस तरह कर लो, हो जाएगा, कुछ नहीं होता, छः महीने में साल में।
उनके लिए शायद हो सकता हो, क्योंकि उनके पीछे कहते नहीं अगर वो गिरेंगे तो पीछे घर वाले हैं, फाइनेंशियल है, उन्हें पता है कि यार ज़मीनें हैं, कुछ भी नहीं होता, एकदम एक रात उठूंगा बेचूंगा और साथ ही निकल जाऊंगा बाहर। अपने पास भाई ज़मीनें नहीं थी भाई, अपने पास कुछ भी नहीं था। तो आप जिनसे मशवरा ले रहे हैं आप देखें उनका लाइफस्टाइल कैसा है। अगर they have rich lifestyle, उनके पीछे से सपोर्ट है, तो फिर मशवरे का फायदा ही नहीं। वो तो समझ ही नहीं रहे आपकी कंडीशन, वो शायद अपने आप को फाइनेंस कर रहे हो मगर वो घर वालों को तो नहीं कर रहे ना। आपने तो अपने आप को भी करना है, अपने घर वालों को भी करना है। तो दूसरी पॉइंट ये जो मैंने हमेशा मैं इंप्लीमेंट करता हूँ, मैं जिनसे मशवरा ले रहा होता हूँ, मैं उनका लाइफ या उनको देखता हूँ कि उनकी स्कूल ऑफ थॉट क्या है, कि वो मुझे मशवरा दे रहे हैं तो मैं और वो मिल रहे हैं, रेजोनेट कर रहे हैं। और तीसरी बात यह है कि आप जिससे भी मशवरा लेते हैं और वो आपको कुछ बताता है कि यार ऐसे करो तो ऐसे हो जाएगा, मैं भी वही करना चाह रहा हूँ, तो आप देखो उन्होंने वो किया नहीं किया। बहुत से लोग सेम चीज़ करते रहते हैं और रिजल्ट डिफरेंट एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। तो मैंने भी ये देखा कि यार बहुत से लोग एक ही लाइन में लगे, लाइन तो बहुत लंबी है भाई, आप उनको तो क्रॉस मार रहे हैं, जंप मार रहे हैं, कैसे मारूंगा यार। तो आपने फिर उन लोगों से जो सेम चीज़ एक्सपेक्ट करके रोजाना डिफरेंट रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, दूर रह के आपने खुद कुछ डिफरेंट करना है। और फिर मेरा मालदीव्स का शक्ल चक्कर शुरू हुआ। मालदीव्स जब मैं गया, मैंने वहाँ इतना पैसा कमाया कि मैं अब अपना प्लैब टू का एग्जाम दे सकता था। प्लैब टू के एग्जाम में तब छः से सात लाख रुपया लगता था। अब मज़े की बात यह, अब एक और रिस्की फैक्टर आ गया, एक और बोल्ड फैक्टर आ गया यार। अब ना सिर्फ मैंने अपने एग्जाम के लिए पैसे जमा करने हैं, पीछे से घर वालों को भी देने देने भाई फ़र्ज़ है, मैं इसमें ये नहीं कह रहा हाँ विक्टिम नहीं प्ले कर रहा, फ़र्ज़ है। अब मैं मगर चाहता तो मालदीव्स रहता तब तक जब तक मुझे जॉब ना मिलती यूके में या प्लैब टू पास ना होता, मगर मैंने मालदीव से रिज़ाइन कर दिया। जब मैं मालदीव से रिज़ाइन करने लगा तो और बहुत से लोग आगे कहने लगे जब आप कॉल करते हो तुम रिज़ाइन क्यों कर रहे हो? मैंने कहा मैंने इतना पैसा कमा लिया कि अब मैं एग्जाम दे सकता हूँ। तो मुझे कहा गया अगर तुम्हारा एक दफ़ा एग्जाम फेल हो गया, मैंने कहा मैंने इतना कमा लिया कि मैं दो दफ़ा दे सकता हूँ। तो अगर तुम्हारा दो दफ़ा फेल हो गया, मैंने कहा फिर शायद मैं डिजर्व ही नहीं करता ये। तो मैं अब आना चाहता हूँ लाहौर, मैं लाहौर में एग्जाम की तैयारी करना चाहता हूँ, फिर मैं यूके जाके वहाँ करना चाहता हूँ और मैं एग्जाम देना चाहता हूँ। उन्होंने कहा नहीं, तुम मालदीव से डायरेक्ट फ्लाई करो यूके, फिर यूके से दोबारा मालदीव आओ और फिर जब तुम्हारा वहाँ पास हो जाए फिर जॉब्स के लिए अप्लाई करो, फिर यहाँ से तुम डायरेक्ट जाओ यूके। मैंने कहा नहीं यार, ये कैसा लाइफस्टाइल है। मैंने कहा दरमियान में मेरे अपनी ग्रोथ का कहाँ टाइम है कि मैं फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करूं, या मुझे जो शौक है वीडियो मेकिंग के, मुझे जो शौक है स्टार्टअप्स के, मैं उनको कब देखूं, ये तो सारा टाइम मैं नौकरी करता रहूंगा। उन्होंने कहा नहीं भाई ऐसे नहीं होता, इतनी अच्छी नौकरी मालदीव्स की लगी तुम इसको कैसे छोड़ोगे, तुम इसको रखो अपने पास। मैंने कहा छोड़ दी, मैंने मालदीव्स की नौकरी छोड़ दी और मैं पाकिस्तान आ गया। और जब मैं पाकिस्तान आया और मैंने अपने ब्रांड को टाइम दिया तो अल्लाह का शुक्र है तब सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुई। और मैं यही सोचता हूँ कि अगर मैं नौकरी में ही लगा रहता कि नहीं यार मैं मालदीव्स ही रहूँगा, मैं नहीं इतनी रिसोर्सेज लोगों को इकट्ठा करूँगा, वहीं कोने में बैठा रहूँगा, तो शायद मैं पाकिस्तान आके जो मुझे इतनी टीम बनी वो बना बन पाती। तो रिस्क लेना बहुत ज़रूरी है। और मज़े की बात यह कि मैं तो वीडियोस बनाता रहा मालदीव्स बैठकर, पाकिस्तान बैठकर, यूके बैठकर। ना समझने वाले ये समझते रहे कि यार नहीं टाइम ज़ाया करता है, क्या करता है, और समझने वाले समझ गए कि यार ये तो मार्केटिंग है, ये तो इंस्ट्रीम एड्स हैं, ये तो ब्रांड है, यहीं से तो चीज़ आगे चलती है, यहाँ से तो कल को क्लिनिक भी चल सकता है, यहाँ से तो बहुत कुछ चल सकता है। अगर आपके पास ऑडियंस है, कुछ भी चल सकता है। तो समझने वाले समझ गए, ब्रांड समझ गए, ना समझने वाले ये समझते रहे कि अच्छा यार ये तो बैठ के हंसाता है, इसको टाइम नहीं, मगर हंसाना भी एक स्किल था और उससे पैसा आता रहा। और अल्लाह का शुक्र है ऐसे आता रहा कि फिर एग्जाम भी जो था वो सारा इधर से ही स्पॉन्सर हो गया, जो ट्रिप भी था वो भी इधर से ही स्पॉन्सर हो गया। और फिर जो लास्ट चीज़ ये है, और फिर जब पैसा आपके पास आ रहा होता है तो ध्यान से लगाना होता है, एकदम जाके अयाशियों पे नहीं लगाना होता। पैसा आया तो मोबाइल ले लिया, मोबाइल इसलिए नहीं लिया कि अयाशी चाहिए, मोबाइल इसलिए लिया कि कंटेंट अच्छा बनेगा, क्वालिटी अच्छी आएगी। लेंस ले लिया, लेंस इसलिए लिया ताकि और अच्छा कंटेंट बने, क्वालिटी अच्छी है। मैकबुक ले लिया ताकि एडिटिंग अच्छी हो, माइक ले लिया ताकि ऑडियो अच्छा हो। शऊर नहीं रखते थे उनके लिए तो यही था कि यार ये तो पैसे ज़ाया कर रहा है, ये क्या कर रहा है। और जो शऊर रखने वाले थे उन्हें पता था कि यार अच्छा ये तो इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि आपने पैसे से पैसा बनाना है। You have to think out of the box. अगर आपने कुछ आउट ऑफ द बॉक्स वाकई करना है, अगर आप लाइन में खड़े हो जाओगे, ठीक है आपको पता है यार आप इस लाइन में खड़े हो, दस साल बाद ही आप उस लाइन में पहुंचोगे, क्योंकि एक लाइन है, एक कॉर्पोरेट सर्कल की एक रैट रेस की लाइन है। अगर अगर आपने लाइन से क्रॉस करके आगे जाना है तो आपको कुछ डिफरेंट करना पड़ता है। और अभी तक बहुत से लोग एटलीस्ट एशिया में ये समझ नहीं पा रहे, यहाँ बाहर के मुल्क में हर कोई समझ के बैठा हुआ है जो अपना ब्रांड बना रहा है, वीडियोस बनाता है, चीज़ें आगे लेके जाता है, अपने आप को इन्हांस कर रहा है, डिफरेंट स्किल सीख कर। मगर पाकिस्तान में बैठा बंदा ये कहता है हमें नौकरी दे दो, नौकरी दे दो, नौकरी दे दो, वो आउट ऑफ द बॉक्स सोचता ही नहीं है। तो दैट्स फाइन एज वेल। मगर आई होप जो लोग वीडियोज़ देख रहे हैं वो ये समझ जाए कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचना कितना ज़रूरी है। तो ये वीडियो उन सारे लड़के और उन सारी लड़कियों के लिए जो कि मिडिल क्लास हैं, जो ना सिर्फ खुद अपने आप को सेल्फ फाइनेंस कर रहे हैं बल्कि साथ साथ घर वालों का भी पीछे ख्याल रख रहे हैं, क्योंकि ये सबसे बड़ा काम है। अपने आप को चलाना इज ईजी, हर कोई कर लेता है इवेंचुअली भाई। घर वाले पीछे से करोड़ देते हैं, पचास लाख देते हैं, फाइनेंस किया, अब, अब आपकी लाइफ शुरू होगी, आपको वो तो पुश मिल गया। मगर मज़ा तब है जब पुश भी आप अपने आप को खुद ही दे रहे हो और खुद आगे निकल रहे हो।